वाड़ी थाना क्षेत्र के कोहले लेआउट में एक युवक को बुरी तरह चाकू से वार किया गया। एक हफ्ते बाद मेयो सरकारी अस्पताल में उनकी मौत से इलाके में कोहराम मच गया है।
मिली जानकारी के अनुसार वाड़ी के कोहले लेआउट में किराए के मकान में रहने वाले 40 वर्षीय गजानन गोंडाने एक जगह बैठे थे। तभी अचानक आरोपी सचिन बोरकुटे आया और उस व्यक्ति की पीठ में धारदार चाकू से वार कर दिया। वह गंभीर रूप से घायल हो गया। मृतक गजानन को मेयो अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उपचार के दौरान दिनांक 7 नवंबर को उनका निधन हो गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार घायल व्यक्ति का आरोपित की पत्नी से कहासुनी हो गई, इसलिए आरोपी डर गया था। आरोपी परिवार में अकेला था और उसके पीछे कोई नहीं होने के कारण उसने पीड़ित गजानन की पीठ में धारदार चाकू से वार कर दिया। आरोपी ने घायल को पीट पीट कर मार डाला। स्थानीय लोगों ने उसे बचाने के लिए अस्पताल पहुंचाया और पुलिस को घटना की सूचना दी। उस समय वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक ललिता तोड़ासे, पीएसआई गणेश मुंडे, शशिकांत चिपड़े, एचसी सुनील मस, रवि सातोकर समेत अन्य पुलिसकर्मी मौके पर पहुंचे थे। घटना की जांच के बाद घायल को अस्पताल में भर्ती कराया गया। वाड़ी पुलिस ने आरोपी सचिन बोरकुटे के खिलाफ धारा 307 के तहत मामला दर्ज किया था। वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक ललिता तोड़ासे ने कहा कि अब अपराध दर को बढ़ाकर 302 कर दिया गया है। वाड़ी पुलिस आगे की जांच कर रही है। वाड़ी से INBCN News के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।